नमस्कार मित्रों, मैं अमित स्वागत करता हूं आपका आपके अपने चैनल पर। तो देखिए, आज हम कुछ ऐसी चीज़ें बताएंगे आपको कि जिससे गारंटी है कि आप बांसुरी सीख ही जाएंगे। लगभग ये समझिए कि निन्यानवे प्रतिशत गारंटी है कि आप बांसुरी सीख ही जाएंगे। तो इसके लिए कुछ स्टेप आप ज़रूर कीजिएगा अगर हो सके तो। वैसे ये हर किसी से संभव नहीं है, लेकिन अगर कर सकें तो बिल्कुल ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए, सबसे पहला स्टेप क्या है जो सबसे ज़रूरी है, जिसको शायद कई लोग इग्नोर करते हैं। सबसे पहले आपके पास एक अच्छी बांसुरी होनी चाहिए। अब अच्छी बांसुरी इसलिए क्योंकि देखिए, बांसुरी मिलने को सौ, दो सौ, तीन सौ रुपये में भी मिल जाती है, लेकिन कई बार बांसुरी में ही डिफेक्ट होता है, कोई स्वर ठीक से नहीं बज रहा होता है। और क्या होता है कि कई बार हम ठीक बजा रहे होते हैं, बांसुरी ठीक से नहीं बज रही होती है, तो उसकी वजह से बहुत ज़्यादा डिमोटिवेशन आ जाती है, है ना, शुरुआत में। तो थोड़ा इस चीज़ से बचने के लिए सबसे शुरुआत में ही पहले अपने लिए बांसुरी ठीक ठाक रख ले। ऐसा भी नहीं कि बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव हो, क्योंकि बांसुरियों का रेट जो है आपका जो अच्छी क्वालिटी की बांसुरी मिलेगी वो आपके आठ सौ से लेकर के और आठ आठ हज़ार रुपये तक की है, सिर्फ एक स्केल की बांसुरी, सी स्केल की बांसुरी, है ना। लेकिन जो है कि आपको कम से कम आठ सौ हज़ार रुपये से ऊपर की बांसुरी पर इन्वेस्ट करना चाहिए हमारे हिसाब से। दो दो सौ, तीन तीन सौ, चार चार सौ, उसमें जो है बहुत ज़्यादा दिक्कत की चांस हो सकते हैं। अब दूसरा चीज़, अगर हो सके तो किसी गुरुजी के पास सीखिए। अपने आप भी आप ट्राई करते होंगे, बहुत बढ़िया चीज़ है, लेकिन अपने आप पे बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। वैसे यूट्यूब से सीख सकते हैं, यूट्यूब में बहुत बढ़िया बढ़िया बताने वाले हैं, बहुत से गुरुजी भी हैं। लेकिन क्या होता है कि कोई आपको नोटिस करने वाला ज़रूर होना चाहिए कि आप गलत कर रहे हैं या सही कर रहे हैं। भले क्या पता आप सही कर रहे हो, लेकिन जब तक कंफर्मेशन नहीं होना तब तक आदमी सौ प्रतिशत उस चीज़ के पीछे भाग नहीं सकता। तो खुद से सीखने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, यूट्यूब से सीखने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बहुत बढ़िया बढ़िया बताने वाले हैं। लेकिन आपको प्रयास करना चाहिए कि कोई ऐसा हो जो आपको आपकी गलतियां बताएं। और अगर कोई आपके पास आपकी गलतियां बताने वाला है तो गारंटी है कि आप जो है बहुत बढ़िया तरीके से सीख पाएंगे, है ना। ऐसा नहीं है कि देखिए, आपको ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपने बांसुरी के गुरुजी ही ढूंढने हो या कोई बांसुरी का ही ज्ञाता हो जो उसको ही ढूंढना हो। माने आप ये समझिए कि अगर कोई हारमोनियम वाले भी हैं तो वो आपको बता देंगे कि आपका सारे गामा पाधानी से गलत बज रहा है कि नहीं बज रहा है। बाकी टेक्निक आप जो है, टेक्निक के लिए आपको ज़रूर बांसुरी के गुरुजी से संपर्क करना चाहिए, क्योंकि बांसुरी में गमक किस प्रकार से लगेगी, ये ठीक भी बज रही है कि नहीं बज रही है, ये थोड़ा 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 चीज़ें कॉन्सेप्ट जो है क्लियर हो जाते हैं। और एक सबसे मेन चीज़ ये है कि शुरुआत में आपको जो है गुरुजी ढूंढने चाहिए। कई लोग कहते हैं कि सर मैं जब बांसुरी बेसिक में बजाना सीख जाऊंगा तो तब उसके बाद जो है सीखना शुरू करूंगा गुरुजी के पास। तो ये कोई भी बात नहीं हुई। आपको मेन ये करना चाहिए कि पहले आपको गुरुजी ढूंढने चाहिए कि मेरा स्वर ठीक लग रहा कि नहीं लग रहा है, ये सबसे ज़रूरी चीज़ है। मेरी सरगम ठीक से बज रही कि नहीं बज रही है, मेरी पकड़ बांसुरी पे ठीक है कि नहीं है, ये मेन चीज़ होती है। कई बार क्या होता है कि आप सुर ही गलत बजा रहे होते हैं, फ्लैट बांसुरी बजा, हल्का सा सुर से नीचे उतरी बांसुरी बजाते हैं जब सही से नहीं ए, सीखते। और वो प्रॉब्लम कब आती है? तीन साल बाद, चार साल बाद। तो तब चार साल बाद अगर आपको कोई चीज़ पता लगे कि मैं जो है फ्लैट स्वर बजाता हूँ और आदत ही वैसी पड़ जाती है, फिर तब वो गलत ही बजता है, है ना। तो वहाँ जाकर क्या फंस जाते। कई बार कुछ लोगों का पकड़ने का स्टाइल ही गलत होता है। अब वो बेसिक में तो बच जाता है, सारे गामा पाधा नहीं सब स्लो स्लो में बजा देते हैं, लेकिन जैसे ही वो तेज करते हैं उसके बाद बांसुरी हाथ से फिसलने लग जाती है। तो शुरुआत में ही अगर पकड़ना ही सही नहीं हुआ, है ना, पोजीशन ही सही नहीं हुई, कई लोग शुरुआत तो कर देते हैं लेकिन छः महीने बाद, साल भर बाद उनका किसी का कमर दर्द, किसी का गला दर्द, किसी का जो है हाथ दर्द, तो वो सारा चीज़ शुरुआत में ही आपको एडजस्ट करनी पड़ती है। तो शुरुआत में आप किसी गुरुजी से सीखिए जो आपके बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर करवा दे। उसके बाद उससे आगे बढ़ने के लिए तो गुरुजी के पास सीखिए, हारमोनियम में सीख लीजिए या कोई किसी भी चीज़ में जिनको साज का ज्ञान है, साज माने सरगम का नॉलेज है, चाहे वायलिन वाले हों, चाहे वो गायन वाले हों, चाहे हारमोनियम वाले हों, चाहे कोई भी हो, उनसे आप आसानी से जो है बांसुरी की भी चीज़ सीख सकते हैं। वही चीज़ है, एक ही चीज़ है, राग वगैरह सब कुछ बांसुरी में वही बजता है जो हारमोनियम में बजता है। तो ये चीज़ का आपने विशेष ध्यान रखना है। फिर एक और चीज़ है कि आप बजा रहे हैं अपने आप पे जो है बहुत बढ़िया चीज़ है, लेकिन किसी के साथ संगत कीजिए, बहुत ज़रूरी है। अगर आप आपका दस घंटे का रियाज और दस साल का रियाज, कमरे के अंदर का रियाज कुछ अलग ही है, और किसी और ग्रुप में किसी और लोगों के साथ संगत का रियाज कुछ अलग ही है। उसमें असली काम करने की चीज़ें तो बाहर ही हैं जी, कमरे के अंदर तो कोई भी उस्ताद बन सकते हैं, लेकिन सबसे मेन चीज़ क्या है कि किसी औरों के साथ संगत कीजिए, ढूंढिए कोई ग्रुप होगा और पार्टिसिपेट कीजिए। जैसे ये जो कार्यक्रम होते, कभी स्कूल में हो गया कोई कार्यक्रम, जैसे होते हैं ना छब्बीस जनवरी, पंद्रह अगस्त वगैरह में, तो आप वहाँ पर उनको भी बोल दीजिए कि भाई मुझे एक गाना बजाना आता है, मुझे एक गीत बजाना आता है। तो आप कोशिश कीजिए कि वहाँ पर ज्वाइन करें, वहाँ पर जाए, तो इससे बहुत अच्छी प्रोग्रेस होती है। और उसके बाद सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है, आप बेसिक के पीछे ज़्यादा भागा कीजिए। बेसिक माने कि स्वर के पीछे, अलंकारों के पीछे, गमक के पीछे, मेन के पीछे, थाटों के पीछे यहाँ भागा कीजिए, रागों के पीछे। ये जो मेन चीज़ है, जो जड़ है, आप ज़्यादातर अगर गाने बजाने की कोशिश करते हैं और इन पे जड़ पे काम नहीं करते हैं तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, फिर वो चीज़ आ भी नहीं पाती है। गाना बजा रहे होंगे आप, लेकिन अगर आपको गाने का राग या गाने का भाव पता होगा, या अगर आपने उन उस गाने से रिलेटेड that या बहुत सारी सरगमों का ही रियाज किया होगा, तो आप एक ही गाने को बहुत प्रकार से ज़बरदस्त तरीके से खिला सकते हैं, हैं? तो मेन क्या है कि सीधे गाना तो एक फल के रूप में तैयार होता है जी। सबसे पहले जड़ में देखिए कि जड़ में अगर काम कर दिया, सबसे जड़ मेन क्या होती है, फूक। फूक आपकी बहुत ज़बरदस्त है, मीन आपकी, गमक आपकी, ये जो मेन चीज़ें हैं, ये अगर आपका बहुत ज़बरदस्त है तो इससे बनने वाली चीज़ क्या है, राग, गाने, ये सारे फल के रूप में आ गए। तो वहाँ आप बहुत ज़बरदस्त तरीके से काम कर सकते हैं, बहुत बढ़िया फल मिलेगा आपको फिर। लेकिन अगर आप इन चीज़ों पर ध्यान ही नहीं दे रहे कि मेरी फूक ठीक जा रही, मेरा स्वर ठीक बज रहा कि नहीं बज रहा, अब ये ध्यान कौन देंगे? ये ध्यान देंगे गुरुजी कि हाँ आप ठीक जा रहे हैं। तो इसीलिए अगर आपके पास हों, माने कि कोई ज़रूरी नहीं कि जो है बांसुरी वाले, लेकिन कोई भी अगर गुरुजी आपके पास, हाँ रिदम थोड़ा अलग हो गए, अगर कोई तबला वाले हैं, कोई रिदम वाले गुरुजी हैं तो वो अलग चीज़ हो गया, वो उस चीज़ में नहीं आता है। लेकिन साज वाले अगर गुरुजी मिल गए और सामने मिल गए तो बहुत ही ज़बरदस्त है तब तो। नहीं तो ऑनलाइन भी आप देख सकते हैं, ये ऐसा नहीं करे कि आप हमसे ही सीखिए, लेकिन ये आपको वही चीज़ है कि आपके घंटों बचा देंगी ये चीज़ें जो हम आपको बता रहे हैं। अगर आप इस चीज़ पर अभी से फोकस करते हैं तो यकीन मानिए आपको कई घंटे बच जाएंगे और फिर कुछ टाइम के बाद आपको बहुत आनंद आएगा, है ना। तो इस चीज़ को बहुत सारे लोग इग्नोर करते हैं, लेकिन हम आपको पहले ही बता दे रहे हैं कि अगर आप ऐसा काम करते हैं तो आराम से आप जो है सीख सकते हैं। तो देखिए, क्योंकि ये ये चीज़ हम ऐसे ही नहीं कर रहे हैं, ये खुद हमारा अपना अनुभव भी है। और एक तो हमारे पास ऐसे भी आए थे कि जो कह रहे थे कि सर मैं पचास साल से बांसुरी बजा रहा हूँ, बजाने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन मैं कभी आगे ही नहीं बढ़ पाया, मेरे से बज ही नहीं रही है। तो ये चीज़ हो जाता है कि जब आप अकेले अकेले लगे रहते हैं ये चीज़, और गारंटी है कि अगर वो कहीं जाते तो पचास साल की जगह वो पाँच महीने में ही जो है बहुत बढ़िया सरगम वगैरह बजा देते। तो ये चीज़ होती है, है ना। तो इस चीज़ पर विशेष ध्यान दिया कीजिए, जड़ पे बहुत काम कीजिए, ठीक है जी। अब ये वैसे है बहुत छोटी बात, लेकिन अपने आप में सबसे बड़ी बात यही है, ठीक है जी। तो इस पर कार्रवाई कीजिए, ठीक है जी। आप सभी को नमस्कार।